कन्या राश्यवालों नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस यूट्यूब दोस्तों आप सभी को बता दें कि जुलाई के महीने में किसी भी दिन किसी भी मंदिर में जाकर यह एक चीज जरूर चढ़ा देना आपकी साथ पुस्ते बैठ कर खाएंगे नसीब और भाग्य के दरवाजे आपके खुल जाएंगे दोस्तों पूरी दुनिया आपकी तलवे चलेगी आपने जो जिस सपने में नहीं सोचा था आपके जीवन में वैसी घटना हो जाएगा एक शब्दों में कहें तो इसके लिए आप तड़प रहे थे आपको सब कुछ मिल जाएगा परन्तु आज के इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखना होगा दोस्तों हम आपसे भी के लिए रोजाना बहुत अच्छे अच्छे जानकारियां लेकर आते हैं लेकिन आप लोग वीडियो को अंत तक नहीं देखते हैं इसी कारण से आपको लाब नहीं मिल पाता है और जो लोग वीडियो को अंत तक देखा है उसे बहुत लाब होता है और वह लोग कमेंट भी करते हैं कि गुरू जी आपकी वजह से हमारा जीवन में बहुत बड़ा बदलाव है इसलिए दोस्तों एक बार फिर से हम आपसे बदली बहुत ही महत्व पूर्ण जानकारी लेकर आए हैं ऐसा जानकारी आपको पूरा यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा जी हाँ दोस्तों अब मौका आपके हाथ में आ चुका है दोस्तों जुलाई की शुरुआत होने वाली है और इस जुलाई के महीने में यदि आप यह एक चीज को मंदिर में जाकर नहीं चला पाएंगे तो आपसे बड़ा बदनसीब कोई भी इनसान नहीं होगा जी हाँ दोस्तों हम यह बात अच्छी तरह से जानते हैं कि आप पिछले कई महीने से इसी प्रकार की जानकारी यूट्यूब पर देख रहे हैं सभी लोग आपको कह रहे हैं कि यह महीना आपका अच्छा जाएगा वह महीना अच्छा जाएगा लेकिन अभी तक वास्तव में आपका कोई भी महीना अच्छा नहीं जा पाया जैसा आप चाहते थे, वैसे आपको अभी तक नहीं मिल पाया है लेकिन दोस्तों, ये जुलाई का महीना आप सभी के लिए कोई मामूली महीना नहीं है ये सबसे ज्यादा सौभाग ये लाने वाला महीना है बस आपको अपने किस्मत को जगाने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना होगा जैसे दोस्तों, हम नींद में होते हैं और कोई व्यक्ती में कहीं जाने को कहता है, तो हम जा नहीं पाते हैं क्योंकि हम गहरी नींद में होते हैं और यदि हम नींद को तोड़ने के लिए अपने मुह पर पानी का छिड़काव कर दें या पूर्व तेरा से मुह बंद हो ले, तो हमारा नींद तूट जाएगा और हम जिस भी काम के लिए जाना चाहे, वहां जा सकती है इसी प्रकार दोस्त, आपके बीच में कुछ ऐसी स्थिती है आप बहुत ही अच्छे कर्म के इंसान है लेकिन दोस्तों, यह समय आपको अपने जीवन में कुछ इसी प्रकार उपाय करने होंगे जिससे आपका नसीब के द्वारा में जो भी जंग लगा है वह सब तूट जाएगा और भाग्य आपका खिलखिला उठेगा इसी लिए दोस्तों, हम आपसे विशय इतना महत्वपूर्ण निवेदन करते हैं हाथ जोड कर निवेदन करते हैं कि वीडियो को आज ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यह वीडियो नहीं आपके लिए रामबान यदि आप देखेंगे तो आपको अवश्य ही लाभ प्राप्त होगा और आप हमारा धन्यवाद करेंगे जी हाँ दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जितने मातारानी के सच्चे भक्त हैं वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जैमाता दी, जैमा संतोशी तीन बार लिख दीजिएगा माता संतोशी का सीधा आशीरवाद आप सभी को प्राप्त होगा दोस्तों अब इस वीडियो के मुख्य विशय पर बात करते हैं जुलाई के महीने में मंदिर में जाकर चुपचाप दान कर देना ये एक छोटी सी चीज और उसके बाद आप खुद भी आश्चर्य में पढ़ जाएंगे कि आखिर आपकी किसमत में इतनी चमकदार कैसे हो सकती है क्योंकि उसके बाद जो होगा वह आपको हैरान कर देगा आपके जीवन की हर एक तकलीफ है बिना किसी प्रयास, बिना किसी मेहनत की बस आपके चाहनेने मात्र से ही अपने आप गायब होनी शुरू हो जाएगी और हर वह चीज है जो आप चाहते हैं फिर चाहे वह करोडों की दौलत क्यों ना हो संतान सुख चाहो, किसी का सच्चा प्यार ही क्यों ना हो एक अच्छी नौकरी, घर मकान या फिर अच्छा बड़ा व्यापार ही क्यों ना हो, सब कुछ आपकी ओर खिंचा चला आएगा इस एक चीज में इतनी अधिक शक्ती है कि यह भयंकर से भयंकर दुर्भाग्य को सौभाग्य में बदल सकती है तो आखिर क्या है, यह चीज है और इसे मंदिर में दान करने के क्या नियम है क्या शास्त्रिय और वैदिक विधान है सारी बाते हम आपको इस जोतिश कार्यक्रम में बताने जा रहे हैं बस जोतिश कार्यक्रम को आपको पूरा देखना है और अंत तक हर एक बात को समझ लेना है तो जयकारा बोलो माता रानी का जगत माए महा मै, माँ संतोशी की जय बोलो माता रानी के सांचे दरबार की जय बोलो आपकी किस्मत चाहे कितनी ही खराब क्यों नहो पूरी से पूरी किसमत भी एक अच्छे सौभाग्य में बदल जाएगी दुनिया की बड़ी से बड़ी खुशी हर एक चीज आपकी ओर चुम्बक की तरह किसी चली आई कि आपकी किसमत हीरे मोतियों जैसी चमक नहीं लगेगी और घोडे के समान तेज भागने लगे कि और ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इस एक चीज में इतनी अधिक सकती है यह देवी देवताओं की संपूर्ण सकारात्मक उर्जा को आपकी ओर बढ़ सकती है और उनकी संपूर्ण कृपा और आशीरवाद आपको दिलवा सकती है और जब देवी देवता किसी के भाग्य को बदलने के पीछे उतारू हो जाते हैं उसे दुनिया की कोई भी ताकत रोक नहीं सकती है दिव्य शक्तियों के आगे तो किसी की भी नहीं चलती है जैसा की स्वयम है भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे अरजुन समय कभी नहीं रुपता है आज यदि समय बुरा चल रहा है तो कल अवश्य ही अच्छा आएगा तुम्हें तो बस इतना करना है कि केवल निस्वार्थ भाव से अपने कर्म को करना है और वही कर्म आपकी भाग्य के निर्मान में आपकी मदद भी करेगा तो अब आपके जीवन में बदलाव का समय आ रहा है और यह बात आपको याद रखी होगी कि जब भी जीवन में बदलाव आता है तो उस बदलाव के लिए कोई ना कोई माध्यम अवश्य बनता है तो आज हम आपको विश्वास दिलाते हैं कि आपके जीवन में जो सकारात्मक बदलाव आएंगे आपको जो खुशियां और सौभाग्य की प्राप्ती होगी उसका माध्यम उसका कारण आज का यह जोतिश कार्यक्रम बनने वाला है तो बस ऐसे में आप इस जोतिश कार्यक्रम को पूरा देखना है ऐसी मूर्खता भूल कर भी मत करना प्रिये प्यारे दोस्तों इस जोतिश कार्यक्रम को बीच में छोड़ देना ये प्यारे दोस्तों ऐसा कभी भी मत करना आज के इस जोतिश कार्यक्रम को बनाने में हमने सच्चे मन से बहुत महनत की है शास्त्रों की गहराई से खोजबीन करने के बाद संपूर्ण जोतिशी आकलन के बाद आज के इस जोतिश कार्यक्रम में हम आपको जो बातें बताने जा रहे हैं वह अभी गुप्त और बहुत ही शक्तिशाली है आपको बस इन बातों पर पूरे विश्वास के साथ रख अमल करना है और जैसा हम बताएंगे पैसा हर एक नियम का पालन करना है फिर देखिए कैसे जीवन बदलता है प्यारे दोस्तों भगवान श्री कृष्ण एक और बात कहते हैं कि हे पार्त विश्वास में बहुत अधिक शक्ति होती है अगर विश्वास है तो वह बड़ी से बड़ी परवतों को भी अपने मार्ग से हिला सकता है और यदि विश्वास नहीं है तो वह इस संसार के अस्तित्व को भी मिटा सकता अभी तो एक इनसान जब मन में द्रढ विश्वास करके भगवान को पाने की कोशिश करता है तो भगवान को भी मजबूर कर देता है दर्शन देने के लिए और वही जब एक इनसान विश्वास खो देता है तो वह आत्महत्या जैसी कुकृत्य को भी करने से पीछे नहीं हटता यानी कि जीवन के अस्तित्व को ही समाप्त कर देता है सारा खेल विश्वास का है तो आज आपको भी विश्वास बना कर रखना होगा कि आज की इस जोतिश कार्यक्रम को देखने के बाद 100% गारंटी के साथ आपका जीवन बदल जाएगा और फिर आपके उपर मातारानी की कृपा और आशीरवाद तो है ही क्योंकि हम जो भी बातें आपको बताते हैं उन सभी बातों में कहीं न कहीं मातारानी की अनुभूतियां उनका आशीरवाद उनकी कृपा अवश्य ही शामिल रहती हैं तो बस ज्योतिश कार्यक्रम को पूरा देखिए। बातों को अच्छी तरह से समझ गए और अपने जीवन को अपने हाथों से ही बदल डालिए। यह प्यारे दोस्तों और यह परसों में नहीं, महीनों में नहीं। कुछ ही दिनों में होगा तो बस चलिए आज की इस ज्योतिश कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। लेकिन इससे पहले आप से एक निवेदन है कि माता रानी की कृपा और आशीरवाद आपके उपर बनी रह इसके लिए आपको सच्चे दिल से, सच्चे मन से, भक्ती भाव के साथ माता रानी का आभार व्यक्त करना ही होगा। तो कमेंट बॉक्स में लिखिए जयमान संतोशी कृपा करो, माता रानी आपकी पर पूरी कृपा और आशीरवाद बनाए रखेंगे। मित्र याद रख होता है तो बच्चों से भी प्रेम होता है, परंतु एक से कुछ ज्यादा ही हमदर्दी और प्रेम होता है। इसका कारण यह होता है कि वह बच्चा भी अपनी मां से, अपने पिता से अधिक प्रेम करता है। उन्हें रिजाने के लिए अधिक प्रयास करता है, तो ठीक इस इसी प्रकार माता रानी के सभी बच्चे हैं। हम हम और आप लेकिन उनके लाडले बनने के लिए हमें अधिक प्रयास करने होंगे। थोड़ा उन्हें दे जाना होगा। और जब हमारे प्रयास अधिक होंगे तो हमारे पास माता रानी का प्रेम और आशीरवाद भी अधिक ह यह सब कुछ प्रेम और विश्वास के ऊपर ही तो है और जैसे जैसे माता रानी के ऊपर आपका विश्वास प्रेम गहरा होता जाएगा। ऐसा करके आप हमारे और माता रानी के दिव्य परिवार के सदस्य बन जाएंगे। फिर जब आप परिवार के सदस्य हैं तो फिर हम जो भी पूजा पाठ आराधना ए साधनाएं माता रानी की सेवा में करते हैं। उन सब का कहीं न कहीं कुछ न कुछ अंश हिस्सा आपको भी अवश्य प्राप्त होगा क्योंकि परिवार में तो सारी बराबर काटी जाती है तो चलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए आगे बढ़ते हैं तो अब दान का महत्व इतना अधिक है यह आपको समझाने के लिए शास्त्रों के अनुसार थोड़ा सा इसका विधान आपको बता देते हैं तब आपको पता चलेगा कि दान करने से कितने बड़े-बड़े कारे किये जा सकते हैं तो हमारे जो हिंदू धर्म है इसमें चार यूगों का वर्णन मिलता है सबसे पहले सतयुग फिर त्रेता द्वापर कल यूग सतयुग होता है उसमें धर्म के चार स्तंभ होते हैं यूँ कहें कि पैर होते हैं जिनका पालन करके भगवान को प्राप्त किया जा सकता है और भी स्तंभ है सच्चाई यानि स्थित उसके बाद तपस्या यानि उसके बाद अनुष्ठान और उसके बाद बताना अब इसके बाद आता है रीता यूग त्रेता यूग यानि की तीन खंभों वाला योग इसलिए इसे त्रेता कहते हैं तो त्रेता यूग में एक खंभा कम हो जाता है यानि सच्चाई हड़ जाती है, अब रह जाता है, और अनुष्ठान और दाल इसके बाद आता है, तो आप पर योग्य नीतू खंभों वाला योग, यानि दोकार्य करके भगवान को प्राप्त कर सकते हैं. एक अनुष्ठान और दूसरा था इसके बाद आता है कल्यूग है ये कल्यूग है ऐसा योग है जिसमें की धर्म के पास सिर्फ एक ही पैर या एक ही खंबा है और उस खंबे का नाम है जी की तान कितना शक्तिशाली है और दान करने से हम क्या-क्या खासिल कर सकते है और भगवान को कैसे प्रसन्न कर सकते है लेकिन अब आज के समय में तो हमें ऐसा लगता है जैसे कि इस भयंकर कल्यूग में दान का खंबा भी मिल चुका है क्योंकि लोग दान को भी बिजनिस बना चुके हैं दिखावे की प्रचार की सामगरी बना चुके हैं। दान करते हैं थोड़ा सा और दिखावा इतना ज्यादा कर देती है कि जैसे यही सबसे बड़े धर्मात्मा दानवीर कर्ण है। यानि की कोरा आडंबर है। आरे सोरहंडरो का दान करके हजार रुपए की पब्लिसिटी और पब्लिक की सिंपल थी। हासिल कर लेने का व्यापार बन गया है तो ऐसा दान आपको नहीं करना है। किसी को भी नहीं करना है। ये दान तो पाप का भागी बना देता है। तो हमने आपको ये सारी बातें इसलिए बताई है ना, कि आपको जोतिश, बलकि साथ ही साथ, धर्म का भी ग्यान होना बहुत आवश्यक है। प्यारे दोस्तों, याद रखना कि जोतिश भी अध्यात्म की ही एक धारा है, बिना अध्यात्म के जोतिश बिलकुल वैसा ही है। जैसे किसी इनसान के संपूर्ण स्वस्थ शरीर में आखें और कान ना हो, यानि कि ना तो जोतिश पर कुछ देख सकता है और ना ही कोशिश सुन सकता है। यदि धर्म उसके साथ है, तो उसे सही दिखाई भी देगा और सही सुनाई भी देगा और वह सही फैसले लेकर भविश्य वाणियां भी कर सकता है। हमें तो इसलिए हम आप उस समय समय पर धर्म से जुड़ी बातें ही बताती रहती हैं। अलग-अलग पुराणों से लिए गए व्याख्यान भी समझाते रहते हैं। अब हमारे इस ज्योतिश कार्यक्रम पर या अन्य किसी ज्योतिश कार्यक्रम पर केवल वही इंसान टिक सकता है जो धार्मिक है इसके। आस्था और भगवान के प्रतिपूर्ण विश्वास है। अधर्मी और ड्रामेबाज लोग एक मिनट में ही सारा ज्यान ले लेना चाहते हैं। ऐसे लोग तो हमारे ज्योतिश कार्यक्रम पर टिक ही नहीं सकते हैं। और ऐसे मूर्ख लोगों की हमें आवश्यक्ता भी नहीं है क्योंकि ऐसे लोगों का तो भगवान ही मालिक है। वही गुरू इन्हें कुछ भी नहीं सिखा सकता है। ये स्वयम महागुरू होते हैं। खैर चलिए प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि आप इस जुलाई के महीने में जितना जल्दी हो सके, उतना जल्दी कौन सी चीज है, जाकर मंदिर में दान कर देनी है, जिससे आपका उद्धार हो जाएगा। लेकिन इस से पहले एक चीज है जो आपको ध्यान देनी है, कि शनिदेव वक्री चाल में चल रहे हैं और कुम्भ राश में वक्री है, यानि अपनी स्वराश अपने घर में ही वक्री हो गए हैं। अब वैसे तो शनिदेव की द्रिष्टी ही बक्री होती है और बक्री का मतलब होता है तिर्चा या फिर यह नकारात्मक मित्र और शनिदेव की द्रिष्टी भी वक्री है और चाल भी वक्री हो चुकी है या नहीं, शनिदेव के दुश परिणाम है और की खतरनाक हो चुके है तो वैसे ही मैं आपको कुछ जरूरी सावधानिया है, जो जरूर से जरूर अपने जीवन में शामिल कर लेने हैं। पहली सावधानी आपकी कोई भी वाहन आप चला रहे हैं, तो उसे पूरी सावधानी और सतरकता के साथ चलाए। जरा भी लापरवाही आपने दिखाई तो दुरघटना होने की पूरी गुंजाईश है। ऐसा भी खर्चा हो, घर गिरस्ती का ही खर्चा हो, तो आप इन तारीख और तीनों को डाल दें। उसके बाद खर्चा करें तो आपके लिए हितकर होगा। यह एक बहुत बड़ी जानकारी है। प्यारे दोस्तों, और हम जो आपको बता रहे हैं, ऐसा कोई आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं बता सकता है। लोग बस उपर-उपर की बातें करते हैं और फिर कहते हैं कि हम से संपर्क करो, हम आपकी कुंडली देख लेते हैं। तू महीने की आठ तारीख, सत्रा तारीख और छबीस तारीख इन तीन तारीखों को आपको बचाना है। कोई विशेश दिल नहीं करनी है, कोई भी किसी से पैसे नहीं करना है, कोई भी महत्वपूर्ण जरूरी कार्य इन दिनों पर नहीं करना है, इन्हें आपको टाल देना है, अब इसी के साथ साथ कुछ और छोटी-छोटी चीज़ें हैं, लेकिन इनके प्रभाव बढ़ी रहे आप समझ लो ही कि कोई भी चीज किसी को भी ना प्रयोग के लिए थे और ना ही दान करें, काले रंग के अपने कपड़े अपने प्रयोग के सामान लेने जूते हैं, कपड़े हैं, जो भी कुछ आप काले रंग की वस्तु प्रयोग करते हैं, किसी को भी नाते ना दान करें हमें तो वैसे भी हम आपको बता दें कि हमारे हिंदू धर्म में दान का जो विधान है वह मंदिर से जुड़ा हुआ है यानि कि भगवान के सामने जो दान किया जाता है वही दान होता है कि आप कहीं भी सड़क के किनारे बाजार में किसी को कुछ दे देते हैं तो वह आपकी इंसानियत है लेकिन धर्म की नजर में वह इस शरीर पता नहीं कहा जाएगा इससे यह तो हो जाएगा आपकी इंसानियत उत्तम है आपके अंदर मानवता के प्रति प्रेम और दया है तो भगवान की कृपा आपको मिलेगी लेकिन इनसान की सही नियम और विधान तो केवल मंदिर में दान करने से ही जुड़े हैं तो बस इन सावधानियों को आप बना कर चलें अब एक बात हम आपको यहाँ पर और बता दें कि शनिदेव जब फ्री होती हैं और राहु केतु बहुत ज़्यादा सक्रिय हो जाते हैं यानि कि राक्षस ग्रहशनिदेव की वक्र दृष्टी का इंतजार करते हैं वक्र चाल का भी इंतजार करते हैं तो ऐसी अवस्था में राहु आपके उपर बुरा प्रभाव डाल सकती है यानि कि आपको नकारात्मक चीजों में नेगेटिव लोगों के पास बैठने में मज़ा आने लगेगा गलत कारे की तरफ आपका आकरशन बढ़ने लगेगा कोई आपको जरा सा भी ओफर देगा और आप शराब पी सकते हैं जुआ खेल सकते हैं गलत से गलत कारे को भी कर सकते हैं आपको इसमें कुछ भी गलत या बुरा समझ में नहीं आएगा यह राहू का प्रभाव रहेगा दूसरे किसी की जरा सी सलाह पर आंख बड़ी से बड़ी रकम इन्वेस्ट कर सकते हैं नए व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं पुराने व्यापार को बंद कर सकते हैं या ऐसा भी हो सकता है कि आप अपनी चल रही अच्छी खासी नौकरी को छोड़ कर किसी नए व्यापार को करने का प्लान बना सकते हैं अभी हम आपको बता दें कि 118 दिनों तक आपको जब तक शनी के वक्री चाल है किसी भी प्रकार के नए व्यापार बिजनिस के बारे में सोचना भी नहीं है यह प्यारे दोस्तों शनी देव की बकरी द्रिश्टी और बकरी चाल में यह बहुत अधिक होता है लोग जिस कार्य को कर रहे होते हैं उसी कार्य में उनकी रुची कम हो जाती है मजा नहीं आता है उन्हें लगता है कि अब इस कार्य में कुछ नहीं रखा है इसे बंद करके कुछ नया काम शुरू कर लेते हैं लेकिन यह उनकी बहुत बड़ी गलती होती है वहां भी उन्हें धोखा और इशानी ही मिलेगी इसलिए ऐसा आपको नहीं करना है अभी फिलहाल के लिए राहु के दुश परिणामों से बचने के लिए आपको क्या करना है पहली चीज आप जिस घड़ी को पहनते हैं वह घड़ी गोल्ड आयल की होनी चाहिए प्यारे दोस्तों आज कल फैशन आ गई है तो लोग चौकोर डायल की घड़ी पहनने लगे हैं लेकिन आप खुद ही समझ ले कि इस समय एक चक्कर में चलता है और घड़ी पुराने जमाने से अब तक गोल्ड आयल की ही हुआ करती है लेकिन अब फैशन आ गई है तो कुछ भी कर सकती हो गोल चीज को भी चौकोर बना लोगे और चौकोर चीजों को गोल बना लो तू क्या इस से हमारी जुड़ जाए है वह तो नहीं बदल जाती तो समय की जो उर्जा है वह गोलाकार चक्कर में भ्रमन करती है तो आपको सही समय का लाभ प्राप्त करना है जो कि राहुल देव आपको दिला सकते हैं तो वह तब ही होगा जब आप फ्री ऐसी पहने जो गोल्ड आयल की हो दूसरा, कोई भी इलेक्ट्रोनिक सामान जो आपके घर में पड़ा है और यदि वह खराब हो चुका है तो उसे तुरंत निकाल कर बाहर फेंक दे कबाडी वाले को दे दे या फिर आप उसे सही करवा दे ठीक करवा कर अपने घर में रखें तीसरा, आपके घर की छट यदि गंदी रहती है उसमें धूल मिट्टी जमा रहती है या उस पर कबाड का सामान पड़ा रहता है उसे उठा कर घर से बाहर फेंक दे आप रहु कब क्रीम जीत सकते हैं, दिल जीत सकते हैं यदि आप अपने कबाड का सामान किसी कबाडी वाले को देते हैं और उससे जो रुपए आपके पास होते हैं उसे रुपए से आप हनुमान जी के मंदिर में जाकर चोला चड़ा देते हैं मान कर चलिए कि आपके घर में जो कबाड का सामान है, इलेक्ट्रोनिक सामान है, लोहे का प्लास्टिक का जो भी है आपने उसे बेच दिया कबाडी वाले को, अब उससे आपको जो पैसे मिले मान कर चले कि RS-50 आपको प्राप्त हुए, उस RS-50 से आप हनुमान जी के मंदिर मे जाकर यदि चोला चढ़ा देते हैं, प्रसाद चढ़ा देते हैं, तो इससे राहुदेव आपसे इतने प्रसन्न होते हैं कि मैं आपको तुरंथ आकस्मिक लाप दिलाना शुरू करते हैं, इस उपाय को आप एक बार हमारे कहने से करके अवश्य देखना है, हम गारंटी द उसे फिर कोई ना मारे, राहों में बहुत अधिक शक्ति होती है, याद रखना कि यह वही राहु है, किसी हनुमान जी का आशीरवाद प्राप्त है, जिसे भोले बाबा का आशीरवाद प्राप्त है और जिसने अमृत किया है, यानि कि वह देवताओं की श्रेणी में आ च कुछ दे सकता है रंक को राजा और राजा और रंक बना सकता है तो अब ध्यान से सुनिए कि आपको कौन सी वह चीज है जो मंदिर में दान करनी है और उससे आपको कैसे कैसे लाभ प्राप्त होंगे उसके नियम क्या है विधान क्या है तो मित्रो सबसे पहली बात आप समझ गए कि जुलाई के इस पूरे महीने में शनी देव वक्री चाल तो चल ही रहे हैं साथ ही साथ मंगल भी आपकी राश्य पर भारी है और राहुल तो है ही शनी देव का साथ देने के लिए अब उस शनी राहु और मंगल है तीनों को एक साथ आपको पसंद करना है तीनों प् प्रसन हुए तो मिट्टी मिला देंगे तो इसके लिए आपको हम बताते हैं कि बहुत ही शक्तिशाली चीज जिसे आपको दान करना है। साथ साथ पाँच आसन और पाँच हनुमान चालीसा की किताबें और थोड़ा सा लाल सिंदूर जी हाँ प्यारे दोस्तों जो हनुमान जी पर चड़ता है जिसे लोग अपने माथे पर लगाते हैं। इन चीजों को आपको शनिवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में जाकर दा कर देना है। जी हमें तो अब इस दान से आपको क्या लाब होगा। किसी भी आप समझे कि जब आपके द्वारा रखी गई माचिस आपके द्वारा रखा गया। सिंदूर आपके द्वारा रखी गई किताबें और आशा मंदिर में प्रयोग होंगे तो जितने भी लोग मं और जितने भी पूजा पाठ किया करेंगे। उस सब किया में कहीं न कहीं आंशिक रूप से आपकी भागीदारी रहेगी। इसी के साथ साथ आप कम से कम तीन झाडू अभी मंदिर में दान करते हैं। ये भी बहुत ज्यादा शक्तिशाली क्रिया है। इससे माता लक्ष्मी बहुत अधिक प्रसन्न होती हैं। तो मंदिर में जो सफाई होगी उसमें भी आपकी भागीदारी हो गई। अब आपने मंदिर में चारों तरफ हर एक क्रिया में अपना हिस्सा अपनी भागीदारी नियुक्त कर ली है। तो अब आपके उपर हनुमान जी की चारों तरफ से कृपा आएगी और जब हनुमान जी की कृपा आपके ऊपर आएगी तो फिर कितनी ही बुरी परिस्थिती हो, कितना ही नकारात्मक परिणाम, नकारात्मक भाग्य आपका चल रहा हो, क्षन भर में सौ भाग्य में बदल जाएगा, तो अब आपको यह जो तान है, यह आप किसी भी शनिवार के दिन जाकर कर सकते हैं, या जुलाई के पहले दिन भी आप कर सकते हैं, जिनका ऐसा कोई विशेश नियम नहीं है, लेकिन इस जान को करते समय कुछ चीजों का आपको खयाल रखना होगा, सावधानिया हैं, जैसा कि हमने शुरुवात में कहा था कि दान को आपको प्रचार नहीं करना है, हमारी हिंदु धर्म मैदान के बारे में ऐसी कहावत है, कि एक हाथ से दान दिया, तो दूसरे हाथ को भी पता नहीं लगना चाहिए, कहने का मतलब ये है, कि आपका कितना ही कोई सगा संबंधी क्यों ना हो, जीवन साथ ही क्यों ना हो, आपने जब दान किया, तो उसके बारे में किसी से कोई चर्चा नहीं, किसी को भनक नहीं, चुप चाप जाकर आप इस कार्य को करके आएंगे और भूल जाएंगे, जब आप इस क्रिया को इस तरह करेंगे, तभी एक कि ना तो ज्योतिश पर कुछ देख सकता है, और ना ही कोशिश सुन सकता है, यदि धर्म उसके साथ है, तो उसे सही दिखाई भी देगा, और सही सुनाई भी देगा, और वह सही फैसले लेकर भविश्य वाणियां भी कर सकता है, हमें तो इसलिए हम आप उस समय समय पर धर्म से जुड़ी बातें ही बताती रहती हैं, अलग-अलग पुराणों से लिए गए व्याख्यान भी समझाते रहते हैं, अब हमारे इस ज्योतिश कार्यक्रम पर या अन्य किसी ज्योतिश कार्यक्रम पर केवल वही इंसान टिक सकता है, जो धार्मिक है इसके, आस्था और भगवान के प्रतिपूर्ण विश्वास है, अधर्मी और ड्रामेबाज लोग एक मिनट में ही सारा ग्यान ले लेना चाहते हैं, ऐसे लोग तो हमारे ज्योतिश कार्यक्रम पर टिक ही नहीं सकते हैं, और ऐसे मूर्ख लोगों की हमें आवश्यक्ता भी नहीं है, क्योंकि ऐसे लोगों का तो भगवान ही मालिक है, वही गुरू इन्हें कुछ भी नहीं सिखा सकता है, ये स्वयम महा गुरू होते हैं, खैर चलिए प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि आप इस जुलाई के महीने में जितना जल्दी हो सके, उतना जल्दी कौन सी चीज है, जाकर मंदिर में दान कर देनी है, जिससे आपका उद्धार हो जाएगा, लेकिन इससे पहले एक चीज है, जो आपको ध्यान देनी है, जो जरूर से जरूर से जरूरी सावधानिया है, जो जरूर से जरूर अपने जीवन में शामिल कर लेने है, पहली सावधानी आपकी कोई भी वाहन आप चला रहे हैं, तो उसे पूरी सावधानी और सतरकता के साथ चलाए, जराभी लापरवाही आपने दिखाई तो दुरघटना होने की पूरी गुंजाईश है, भारी मशीनरी का प्रयोग करते हैं, किसी कारखाने में हैं, तो मशीनरी को पूरी सतरकता के साथ प्रयोग करें, अन्यथा कोई हादसा हो सकता है, इसी के साथ साथ महीने की कुछ तारीखें हैं और कुछ दिन हैं, इन दिनों और तारीखों पर आपको किसी भी प्रकार का कर्जा नहीं लेना है, ना ही देना है और ना ही इसी प्रकार का खर्चा करना है जी हमें तो कैसा भी खर्चा हो, घर गिरस्ती का ही खर्चा हो, तो आप इन तारीख और तीनों को डाल दें उसके बाद खर्चा करें तो आपके लिए हित कर होगा यह एक बहुत बड़ी जानकारी है प्यारे दोस्तों और हम जो आपको बता रहे हैं ऐसा कोई आपको पूरे यूट्यूब पर नहीं बता सकता है लोग बस उपर उपर की बातें करते हैं और फिर कहते हैं कि हमसे संपर्क करो हम आपकी कुंडली देख लेते हैं यानि आपसे पैसा कमाना चाहते हैं लेकिन हम आप हो मातारानी की सेवा करने की भाव से ग्यान देते हैं तो जो ग्यान हम आपको दे रहे हैं वह शुद्ध है, पवित्र है और सटीक है तो ध्यान से सुनिए कौन सी है, बे तारीख है और तीन दिन में आपको ऐसे कार्य नहीं करने हैं जो पैसे से जुड़े हुए हैं तो ध्यान से सुनिए वह विशेश दिन है शनिवार और तारीख की बात कर लेते हैं तू महीने की आठ तारीख, सत्रा तारीख और छबीस तारीख इन तीन तारीखों को आपको बचाना है। कोई विशेश दिल नहीं करनी है, कोई भी किसी से पैसे नहीं करना है, कोई भी महत्वपूर्ण जरूरी कार्य इन दिनों पर नहीं करना है, इन्हें आपको टाल देना है, अब इसी के साथ साथ कुछ और छोटी-छोटी चीज़ें हैं, लेकिन इनके प्रभाव बढ़ी रहे आप समझ लो ही कि कोई भी चीज किसी को भी ना प्रयोग के लिए थे और ना ही दान करें, काले रंग के अपने कपड़े अपने प्रयोग के सामान लेने जूते हैं, कपड़े हैं, जो भी कुछ आप काले रंग की वस्तु प्रयोग करते हैं, किसी को भी नाते ना दान करें हमें तो वैसे भी हम आपको बता दें कि हमारे हिंदू धर्म में दान का जो विधान है वह मंदिर से जुड़ा हुआ है यानि कि भगवान के सामने जो दान किया जाता है वही दान होता है कि आप कहीं भी सड़क के किनारे बाजार में किसी को कुछ दे देते हैं तो वह आपकी इंसानियत है लेकिन धर्म की नजर में वह इस शरीर पता नहीं कहा जाएगा इससे यह तो हो जाएगा आपकी इंसानियत उत्तम है आपके अंदर मानवता के प्रति प्रेम और दया है तो भगवान की कृपा आपको मिलेगी लेकिन इनसान की सही नियम और विधान तो केवल मंदिर में दान करने से ही जुड़े हैं तो बस इन सावधानियों को आप बना कर चलें अब एक बात हम आपको यहाँ पर और बता दें कि शनिदेव जब फ्री होती हैं और राहु केतु बहुत ज्यादा सक्रिय हो जाते हैं यानि कि राक्षस ग्रह शनिदेव की वक्र द्रिष्टि का इंतजार करते हैं वक्र चाल का भी इंतजार करते हैं तो ऐसी अवस्था में राहु आपके ऊपर बुरा प्रभाव डाल सकती है यानि कि आपको नकारात्मक चीजों में नेगेटिव लोगों के पास बैठने में मज़ा आने लगेगा गलत कारे की तरफ आपका आकरशन बढ़ने लगेगा कोई आपको जरा सा भी ओफर देगा और आप शराब पी सकते हैं जुआ खेल सकते हैं गलत से गलत कारे को भी कर सकते हैं आपको इसमें कुछ भी गलत या बुरा समझ में नहीं आएगा यह राहू का प्रभाव रहेगा दूसरे किसी की जरासी सलाह पर आँख बड़ी से बड़ी रकम इंवेस्ट कर सकते हैं नए व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं पुराने व्यापार को बंद कर सकते हैं या ऐसा भी हो सकता है कि आप अपनी चल रही अच्छी खासी नौकरी को छोड़ कर किसी नए व्यापार को करने का प्लान बना सकते हैं। अभी हम आपको बता दें कि 118 दिनों तक आपको जब तक शनी के वक्री चाल है किसी भी प्रकार के नए व्यापार बिजनस के बारे में सोचना भी नहीं है। वहाँ भी उन्हें धोखा और इशानी ही मिलेगी। इसलिए ऐसा आपको नहीं करना है।